The tool used to remove bloatware in this video is not owned by us. It is copyright of respected owner. Subscribe Dcoder Solutions YouTube channel and press the bell icon for latest technology videos.
So hello Dcoders, welcome to Dcoder Solutions YouTube channel. दोस्तों आप प्राइवेसी कंसर्न हो या फिर स्टोरेज कंसर्न हो या फिर आपके स्मार्टफोन की कोई भी प्रॉब्लम, उसकी वजह से अगर आप आपके स्मार्टफोन में से जो आपका bloatware आता है या फिर डिफॉल्ट ऐप होते हैं वो अगर आप रिमूव करना चाहते हो तो आप ये वीडियो पूरी देखना, क्योंकि दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको किसी भी स्मार्टफोन के हो डिफॉल्ट ऐप को रिमूव कैसे करते हैं वो बताऊंगा। क्योंकि दोस्तों इसके लिए जो प्रोसेस आपको जनरली वीडियोज में बताई जाती है वो बहुत ज्यादा बड़ी होती है, वहां पे आपको बहुत सारी कमांड्स टाइप करनी पड़ती है। पर इस वीडियो के अंदर मैं जो आपको यहाँ पे प्रोसेस बताने वाला हूँ उसमें दोस्तों आपको सिंपल कुछ नहीं करना है, एकदम इजी प्रोसेस है जो कि दोस्तों सिर्फ आपकी दो या फिर तीन स्टेप में कंप्लीट हो जाएगी। तो दोस्तों वीडियो पूरी देखना, वीडियो बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। और दोस्तों अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो कर दीजिए लाइक, साथ में चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। तो दोस्तों चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप करंटली मेरे स्मार्टफोन की स्क्रीन देख रहे हो, यहाँ पे दोस्तों आपको पीसी लगेगा और साथ में स्मार्टफोन लगेगा। दोनों भी चीजें दोस्तों यहाँ पे आपको कंपलसरी है, अगर आपको आपके स्मार्टफोन में से जो डिफॉल्ट ऐप है उसे रिमूव करना है, unless your smartphone is root. अगर आपका स्मार्टफोन रूटेड है तो आपको यहाँ पे आप डिफॉल्ट ऐप जो है वो आपके स्मार्टफोन के थ्रू ही रिमूव कर सकते हो। पर दोस्तों अगर आपका स्मार्टफोन रूटेड नहीं है और ऐसे में अगर आप रिमूव करना चाहते हो तो आपको यहाँ पे पीसी लगेगा। तो दोस्तों यहाँ पे आप करंटली स्मार्टफोन स्क्रीन और मोबाइल स्क्रीन दोनों भी देख रहे हो। तो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले आपको आपके पीसी में एक फाइल को डाउनलोड करना पड़ेगा जिसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है, जो कि रियलमी bloatware रिमूवल। दोस्तों इस फाइल को आपको यहाँ पे डाउनलोड करना पड़ेगा और इसको एक्सट्रैक्ट करना पड़ेगा। इसे एक्सट्रैक्ट करने के बाद अभी आपको आपके स्मार्टफोन में जो है वो पहले तो सेटिंग में जाना है और सेटिंग में जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले आपको आपके डेवलपर ऑप्शन को इनेबल करना पड़ेगा। डेवलपर ऑप्शन इनेबल करने के लिए दोस्तों आपको आपकी स्मार्टफोन के अबाउट फोन सेक्शन में जाना है और यहाँ पे दोस्तों आपको बिल्ड नंबर पे सात बार टैप करना पड़ेगा, जिससे कि आप जो है वो ऑलरेडी या फिर आप डेवलपर ऑप्शन में चले जाओगे। आपके स्मार्टफोन में डेवलपर ऑप्शन इनेबल होने के बाद दोस्तों आपको वहां पे जहां पे भी आपका डेवलपर ऑप्शन आता है वहां से इसे ओपन करना है। जैसे कि अगर आप यहाँ पे Xiaomi हो या फिर Oppo, Realme हो, अगर इन स्मार्टफोन को यूज कर रहे हो तो आपको यहाँ पे एडिशनल सेटिंग्स में डेवलपर ऑप्शन मिल जाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आपको डेवलपर ऑप्शंस को ओपन करना है और इसे ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे यूएसबी डिबगिंग को अलाउ करना है। यूएसबी डिबगिंग को अलाउ करने के बाद दोस्तों अभी आपको यहाँ पे क्या करना है, अभी आपको सबसे पहले आपके स्मार्टफोन को जो है वो आपके पीसी से कनेक्ट करना है वाया डेटा केबल। तो यहाँ पे मैं कनेक्ट कर देता हूँ और यहाँ पे दोस्तों मैंने कर दिया है कनेक्ट। कनेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे जो फाइल्स परमिशन पूछी जाएगी वो आप यहाँ पे अलाउ कर दीजिए ट्रांसफर फाइल्स पे क्लिक करके। और दोस्तों अभी आपको यहाँ पे आपके पीसी में जो है वो इस जिप को ओपन करना है और इस जिप को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे सबसे पहले एडीबी सेटअप पे क्लिक करना है। एडीबी सेटअप पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको अलाउ कर देना है, एस कर देना है और एस करने के बाद अभी आपको यहाँ पे आपकी स्क्रीन पे जो जो दिख रहा है उसे सिंपली आपको यहाँ पे वाई और एंटर कर देना है। जितनी बार दोस्तों आपको यहाँ पे यस और नो पूछा जाएगा, आपको यहाँ पे यस यस एंटर कर देना है। और अभी एडीबी टूल्स इंस्टॉलिंग हो चुके हैं और कुछ प्रोसेस में है। तो यहाँ पे मैं एसएस करके इसे इंस्टॉल कर लेता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो एडीबी टूल्स हो चुके हैं इंस्टॉल। और इंस्टॉल होने के बाद दोस्तों अभी आपको यहाँ पे क्लिक करना है विंडोज पे। विंडोज पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको क्लिक करना है एटीए विंडोज, जो आपको ये फाइल मिल रही है इस पे आपको क्लिक करना है और इसे ओपन कर लेना है। इसे ओपन करने के बाद दोस्तों आप देख सकते हो ऐसा कुछ इसका इंटरफेस है, यहाँ पे ओपन हो रही है। तो ओपन होने के बाद दोस्तों आपको जो है वो यहाँ पे आपके स्मार्टफोन में एक पॉपअप आएगा। तो गाइज अभी आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख सकते हो हमारे सामने एक पॉपअप आ चुका है, जहाँ पे आपको अलाउ यूएसबी डिबगिंग का एक ऑप्शन आता है, जहाँ पे आपको इसे अलाउ करना पड़ेगा। आप यहाँ पे ऑलवेज अलाउ दिस कंप्यूटर पे क्लिक कर दीजिए और बाद में यहाँ पे ओके प्रेस कर दीजिए। ओके प्रेस करने के बाद दोस्तों यहाँ पे अभी हमारा डिवाइस जो है वो डिबगिंग अलाउ कर चुका है। अभी आपको दोबारा जीरो प्रेस करके एग्जिट करना है और दोबारा इसे क्लोज कर देना। तो सिंपली आप दोस्तों यहाँ से इसे क्लोज कर दीजिए। क्लोज करने के बाद दोबारा एटीए विंडोज को ओपन कर लीजिए। तो दोस्तों अभी आप यहाँ पे देख सकते हो हमारे सामने एक ऐसा मेन मेन्यू आ चुका है जहाँ पे ऐसा इंटरफेस आ चुका है। तो दोस्तों अभी आपको प्ले स्टोर पे जाना है आपके स्मार्टफोन के, और वहां वहां से दोस्तों आपको एक ऐप डाउनलोड करनी पड़ेगी। उस ऐप की भी लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दी है, तो वहां से जाके आप डायरेक्टली उसे डाउनलोड कर सकते हो। डाउनलोड करने के बाद दोस्तों आपको वो ऐप मैं दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों ये वो ऐप है, इसे मैं होम स्क्रीन पे ड्रैग कर लेता हूँ। तो आपको इस ऐप को यहाँ पे ओपन करना पड़ेगा। ऐप को ओपन करने के बाद दोस्तों ये ऐप आपको आपके स्मार्टफोन में जो जो भी एप्लीकेशंस अवेलेबल है, सिस्टम को या सिस्टम के हो या फिर एक्सटर्नल हो, उन सारे एप्लीकेशंस का पैकेज नेम आपको यहाँ पे दिखा देगा। तो दोस्तों सिंपली मैं आपको यहाँ पे कुछ दिखाना चाहता हूँ। जैसे कि दोस्तों पहले तो मैं यहाँ पे मेरे स्मार्टफोन में आपको दिखा देता हूँ कि मैंने दोस्तों यहाँ पे कुछ सिस्टम ऐप पहले ही डिलीट कर दिया है। जैसे कि दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो फोन मैनेजर मैंने रिमूव कर दिया है। साथ में दोस्तों मैंने मेरे डिवाइस का यूट्यूब भी डिलीट कर दिया है, क्योंकि दोस्तों मैं यहाँ पे भैंस यूट्यूब यूज करता हूँ सिमलेस एक्सपीरियंस के लिए, तो दोस्तों मैंने उसे भी रिमूव कर दिया है। तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको मेरे डिवाइस में करंटली जो कीप नोट्स वाला एप्लीकेशन है उसे रिमूव करके दिखाने वाला हूँ। और दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ, अगर आप यहाँ पे color os 6 वाला रियलमी के कोई भी डिवाइस यूज कर रहे हो तो यहाँ पे दोस्तों आप अगर ऐप मार्केट या फिर थीम स्टोर डिलीट करना चाहते हो तो वो डिलीट नहीं होंगे। तो दोस्तों ये एक प्रॉब्लम है। बाकी दोस्तों जो आप यहाँ पे ऐप रिमूव करना चाहते हो वो सारे ऐप यहाँ पे रिमूव हो जाएंगे। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो जब मैं यहाँ पे कीप नोट्स पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों ऐप इन्फो में मैं गया और यहाँ पे आप देख सकते हो मुझे अनइंस्टॉल का ऑप्शन यहाँ पे अवेलेबल नहीं, सिर्फ यहाँ पे अनइंस्टॉल अपडेट्स का ऑप्शन अवेलेबल है दोस्तों, क्योंकि जो अपडेट्स हमने इंस्टॉल किए होते हैं वो आप यहाँ पे अनइंस्टॉल कर सकते हो, पर इस ऐप को आप यहाँ पे रिमूव नहीं कर सकते हो। तो दोस्तों आपको कैसे रिमूव करना है अभी, तो दोस्तों सिंपली आपको यहाँ पे करना क्या है, सबसे पहले आपको यहाँ पे थ्री प्रेस करना है आपके कंप्यूटर पे, जहां से आप सिस्टम कमांड्स को चूज करोगे। इसे चूज करने के बाद दोस्तों यहाँ पे अभी आपके सामने एक ऐसा मेन्यू आ चुका है जहां पे आपको पैकेज व्यूअर को ओपन करना है। और पैकेज व्यूअर को ओपन करने के बाद अभी आपको यहाँ पे जो ऐप यहाँ पे रिमूव करना चाहते हो उस ऐप को यहाँ पे ढूंढना है। तो यहाँ पे दोस्तों हमें नोट्स को रिमूव करना है, कीप नोट्स को। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये है कीप नोट्स का एप्लीकेशन, इसे दोस्तों यहाँ पे मैंने सिलेक्ट कर दिया और सिलेक्ट करने के बाद अभी आपको यहाँ पे 14 प्रेस करना है आपकी कंप्यूटर की स्क्रीन पे, जिससे कि दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो uninstall system ऐप और ब्लॉट। तो दोस्तों आपको इसे 14 क्लिक करके यहाँ पे ओपन कर लेना है और इसे ओपन करने के बाद अभी आपको सिंपली दोस्तों यहाँ पे जो है वो पैकेज नेम टाइप करना है। तो दोस्तों इसका पैकेज नेम है com dot google dot android dot keep, तो मैं यहाँ पे इसे टाइप कर देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने पैकेज नेम टाइप कर लिया और पैकेज नेम टाइप करने के बाद आपको एक बार एंटर प्रेस करना है। एंटर प्रेस करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो ये बोल रहा है error package name not specified. तो दोस्तों ये जनरल प्रॉब्लम है, इसका कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा, इश्यू नहीं आएगा। दोबारा आपको दोस्तों यहाँ पे 14 प्रेस करना है। तो दोस्तों यहाँ पे मैं 14 सिलेक्ट कर लेता हूँ और 14 सिलेक्ट करने के बाद जब मैंने यहाँ पे दोस्तों इस पैकेज नेम को दोबारा सिलेक्ट करके एंटर प्रेस कर दिया तो आप यहाँ पे देख सकते हो फेल्यूर डिलीटेड इंटरनल एरर। दोस्तों ऐसा एक दो बार हो सकता है, पर दोस्तों आपको इसे एक बार ट्राई करना पड़ेगा। तो दोस्तों ये क्यों नहीं डिलीट हुआ, क्योंकि दोस्तों ये करंटली है एनक्रिप्टेड, यानी कि दोस्तों मैंने मेरे स्मार्टफोन में जो कीप नोट्स वाला एप्लीकेशन है उसे पासवर्ड रख रखा था। तो दोस्तों मैं उस पासवर्ड को सबसे पहले रिमूव कर देता हूं।
Two seconds later.
तो दोस्तों अभी मैंने मेरे स्मार्टफोन से उस एप्लीकेशन का पासवर्ड रिमूव कर दिया है। अभी दोस्तों हम दोबारा एक बार ट्राई करते हैं। तो मैंने यहाँ पे प्रेस किया 14 और 14 प्रेस करने के बाद एक बार और हमने इस पैकेज नेम को सिलेक्ट कर लिया। तो अभी आप यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों हमारे सामने आ चुका है सक्सेस, यानी कि दोस्तों ये एप्लीकेशन यहाँ पे रिमूव हो चुकी है। दोस्तों जितना भी bloatware आपके स्मार्टफोन में अवेलेबल है आप इसी फाइल के थ्रू दोस्तों इजीली रिमूव कर सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको स्मार्टफोन में दिखा देता हूँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हो हमारे सामने दोस्तों कीप नोट्स गायब हो चुका है, यानी कि दोस्तों रिमूव हो चुका है। आप कोई भी यहाँ पे एप्लीकेशन हो जो कि यहाँ पे bloatware आता है वो आप यहाँ पे रिमूव कर सकते हो। पर दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बताना चाहता हूँ कि कुछ ऐप्स ऐसे हैं जो आप यहाँ पे रिमूव मत कीजिए, क्योंकि दोस्तों जैसे कि सेटिंग्स हो गया, अगर आपने गलती से रिमूव कर दिया तो दोस्तों यहाँ पे आप सेटिंग्स एक्सेस करने में प्रॉब्लम आ सकती है, जिससे कि दोस्तों आपको आपका स्मार्टफोन फॉर्मेट मार, मारना पड़ेगा, वो भी दोस्तों हार्ड रीसेट। बाद में दोस्तों यहाँ पे अगर आप गैलरी रिमूव, रिमूव करते हो तो कैमरा में इशू दे सकता है, या फिर कैमरा रिमूव कर सकते हो तो गैलरी में इशू दे सकता है। बाद में दोस्तों क्लॉक, कंपास, कॉन्टैक्ट्स, ऐसे कुछ जो दोस्तों सिस्टम के ऐप्स है वो आप यहाँ पे डिलीट मत मारिए। आप सिर्फ दोस्तों bloatware जो कि दोस्तों यहाँ पे जैसे कि फोन मैनेजर, क्योंकि अभी यहाँ पे फोन मैनेजर में दोस्तों हम पहले यूज करते थे क्लीनर को, वो भी दोस्तों प्राइवेसी इशू की वजह से रिमूव कर दिया गया। तो ऐसे में दोस्तों उस फोन मैनेजर का कोई यूज नहीं, क्योंकि दोस्तों उसमें से दोस्तों जो भी आपको यहाँ पे एक्स्ट्रा फीचर्स मिलते हैं जैसे कि पेमेंट प्रोटेक्शन वगैरह, वो दोस्तों सारे डिसइंटीग्रेटेड है। यानी कि दोस्तों अगर आप फोन मैनेजर को डिलीट भी मारोगे तो भी दोस्तों ये जो है वो अच्छे से वर्क करेंगे। तो दोस्तों ऐसे ही आप इस फाइल के थ्रू किसी भी सिस्टम ऐप को किसी भी स्मार्टफोन के अंदर डिलीट कर सकते हो। तो दोस्तों बस मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज वीडियो को लाइक करके हमें कमेंट बताना आपको वीडियो कैसी लगी। अगर आपको किसी वीडियो के लिए सुझाव देना है तो आप हमें कमेंट में जरूर दे सकते हो। अगर आपने अभी तक Dcoder Solutions यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी जाके जल्दी जल्दी सब्सक्राइब कर दो, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दो, ताकि जब भी हम कोई वीडियो पोस्ट करें तो आपको उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए stay safe, stay contact, stay home.